और इस वक्त सबसे पहले आपको बड़ी खबर बता दें, आपके नेता Ashutosh का उपराज्यपाल पर बड़ा आरोप। उन्होंने सॉलिसिटर जनरल को कांग्रेस का एजेंट बताया है। बड़ा बयान यहां पर आम आदमी पार्टी के नेता Ashutosh की तरफ से आया है और उन्होंने सीधे आरोप लगाए हैं सॉलिसिटर जनरल पर। सॉलिसिटर जनरल को उन्होंने कांग्रेस का एजेंट बताया है।
से देखते हैं उनके
देखिए, इस पूरे मामले में सबसे गंभीर बात तो यह है कि सॉलिसिटर जनरल और लेफ्टिनेंट गवर्नर के बीच में जो भी कम्युनिकेशन होता है वो कॉन्फिडेंशियल होना चाहिए, गोपनीय होना चाहिए। मेरा पहला सवाल इस बात को लेकर यह है कि जनता के बीच में कैसे लीक हो गया, ये न्यूज एजेंसी के पास कैसे पहुंच गया। इसका मतलब यह कि जानबूझकर इस पत्र को, चिट्ठी को लीक किया गया है। इस बात की जवाबदेही लेफ्टिनेंट गवर्नर की भी है और इस बात की जवाबदेही सॉलिसिटर जनरल की भी है कि आखिर किस मकसद से इसको लीक किया गया। मेरा मानना यह है कि इसके पीछे दरअसल राजनीति की जा रही है और आम आदमी पार्टी की सरकार को एक, एक गलत तरीके से पेश करने की कोशिश की जा रही है। दूसरा सवाल इस बात को लेकर यह है कि यह पहला वाकया नहीं है जबकि लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास कोई चीज गई है और लेफ्टिनेंट गवर्नर ने के पास पहुंचते ही वो पब्लिक में आ गई है, न्यूज में आ गई, चैनल्स पे आ गई, मीडिया में आ गई है। ये अपने आप में दूसरा बड़ा गंभीर सवाल है कि एक के बाद एक जो भी कम्युनिकेशन लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास हो रहे हैं वो किस तरीके से मीडिया में लीक हो रहे हैं। मेरा अपना आरोप इस बात को लेकर यह है कि दरअसल Lt Governor Najeeb Jung वो कांग्रेस के, कांग्रेस के एजेंट के तौर पर काम कर रहे हैं और आम आदमी पार्टी की जो सरकार है उसकी छवि को धूमिल करने का प्रयास कर रहे हैं। और हम उनसे अपील करना चाहते हैं और साथ ही साथ उनको ये बताना भी चाहते हैं कि जो कुछ भी हो रहा है ये ठीक नहीं है और कहीं ना कहीं इससे संदेश ये जा रहा है कि आम आदमी पार्टी की सरकार को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं।
सर, अब आप किस तरीके से लेंगे, क्योंकि जब अगर वो इस तरीके से लेंगे तो आगे आप लोग का क्या प्रोसेस रहेगा? ये भी आया कि शायद arvind kejriwal जी ने लेटर लिखा है और वो आ, मिल भी सकते हैं Najeeb Jung से, या मिलेंगे किस तरीके से, आगे क्या आप लोग क्या स्टेप है?
देखिए, इस पूरे मसले में Najeeb Jung का जो या लेफ्टिनेंट गवर्नर, दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर का जो भी रवैया है वो बहुत ही हैरत अंगेज और बहुत ही आपत्तिजनक है। हम एक बार फिर उनसे अपील करना चाहते हैं कि वो कांग्रेस के एजेंट के तौर व्यवहार करना बंद कर दें। वो उनकी जवाबदेही दिल्ली के प्रति है, दिल्ली के लोगों के प्रति है। अगर वो केंद्र के एजेंट के तौर पर काम करेंगे तो ये ठीक बात नहीं है और आम आदमी पार्टी इस पूरे मसले पर उनको बहुत विनम्रता के साथ उनसे निवेदन करती है कि आइंदा ऐसा करने से बचे।
अब आप क्या रहेगा नेक्स्ट स्टेप, क्या आप लोग मिलेंगे, कुछ बात करेंगे या आगे आप लोग कुछ कैबिनेट में ले जाएंगे इसको दोबारा लाने के लिए, क्या करेंगे? क्योंकि अगर ये नहीं आता तो फिर आगे किस तरीके से इसको?
देखिए, इस पूरे मसले पर जो भी सॉलिसिटर जनरल की राय है वो एक कानूनी सलाह है और कानूनी मसले पर राय हमेशा अलग अलग हो सकती है। जो हम लोगों ने कानूनी सलाह ली है उसके मुताबिक ये बिल पूरी तरीके से संवैधानिक है और क्यों और किस नजरिए से सॉलिसिटर जनरल ने इसको असंवैधानिक बताने का प्रयास किया है और क्यों ये चिट्ठी जो है वो जनता के बीच में गई, मीडिया के बीच में, ये अपने आप में कई सवाल खड़े करता है। हमारी नजर में, आम आदमी पार्टी सरकार की नजर में ये एक संवैधानिक है, पूरी तरीके से संवैधानिक है, हमारे अधिकार क्षेत्र में है और हम इस बिल को असेंबली में लाएंगे।